मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI शुद्ध भारतीय जीएस की चौथी महत्वपूर्ण प्रश्नावली श्रृंखला में आपके सामने अद्भुत लाजवाब जानकारी प्रस्तुत कर रहा हूँ। और ये समस्त भारत में जो भी छात्र प्रतियोगी परीक्षा में संलग्न है, गवर्नमेंट जॉब प्राप्ति हेतु, चाहे वो रेलवे हो, एसएससी हो, पीसीएस हो, यूपीएससी हो और किसी भी वर्ग से आप जुड़े छात्र हों, चाहे अधिकारी के हों के परिवार से हो, चाहे वो गरीब ठेला चालक का परिवार का हो, चाहे सब्जी विक्रेता का परिवार का हो, फल विक्रेता के परिवार का हो, कूली का पुत्र हो या फिर पिता विहीन हो अथवा दिहाड़ी मजदूर के पुत्र हो, बेटा हो, बेटी हो, यदि आप तैयारी में संलग्न है, गवर्नमेंट जॉब, जॉब प्राप्ति के इच्छुक हैं, आपके लिए अकाट्य जानकारी होगी, अद्भुत रामबाण होगा, विटामिन की तरह काम करेगा। आप कहीं भी तैयारी करते हैं, चाहे दिल्ली में, पटना में, मुजफ्फरपुर में, भागलपुर में, चाहे आप नालंदा में, कटिहार में, बांका में, जमुई में अथवा चेन्नई में, मुंबई में, कहीं भी जान, अथवा आप गाँव के छोटे कस्बे में तैयारी करते हैं, आपके लिए निर्विवाद उपयोगी ये सिद्ध होगा और आपको गवर्नमेंट जॉब में जल्दी ये पहुँचे। लेकिन इससे पहले मैं आपसे एक आग्रह करूँगा कि आप मेरा यूट्यूब चैनल जो फ्री है सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन बटन दबा लें ताकि जब जब मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत सूचना मिल जाए। ये बिल्कुल फ्री है, इसकी कोई शुल्क नहीं लगती है। आइए पहला प्रश्न मैं शुरुआत कर रहा हूँ। सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली महिला कौन थी? सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली महिला कौन थी? ध्यान रखिएगा, इसका उत्तर होगा मलाला यूसुफजई। ये मूल रूप से पाकिस्तान की रहने वाली थी, पाकिस्तान की, और स्वात घाटी इनका मूल, मूल जन्म स्थान मान सकते हैं और खैबर पख्तूनख्वा प्रांत में ये पड़ता है। और ये शिक्षा से संबंधित एक्टिविस्ट थी, एक्टिविस्ट थी, कम उम्र था। आप समझ सकते हैं कि इनको मात्र 17 वर्ष के उम्र में नोबेल पुरस्कार मिला 2014 में। और जहाँ पर तालिबान ने अपना फरमान जारी कर दिया था कि कोई भी छात्रा पढ़ नहीं सकती है और उनको पढ़ाई से विमुख होना पड़ेगा, वहाँ उस समय वो एक बीबीसी उर्दू में ब्लॉग लिखा करती थी अपने छद्म नामों से। और इसके कारण धीरे धीरे तालिबान को पता चला और एक दिन जब वो परीक्षा दे करके आ रही थी तो उनको बस से उतार करके और उनको गोली मार दिया गया, उनके सिर में गोली लगी। वो तो ईश्वर की कृपा थी जो वो बच गई, अल्लाह का कृपा, कृपा थी जो वो बच गई। और उसके बाद भी वो शिक्षा के प्रति अपनी एक्टिविज्म को जारी रखी, जारी रखी, इसके लिए उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया। अगला प्रश्न है, उस महिला वैज्ञानिक का नाम बतावे जिसे एक बार भौतिकी के लिए और दूसरी बार रसायन के लिए नोबेल पुरस्कार मिला। अत्यंत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, अत्यंत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई प्रतियोगी परीक्षा में पूछ चुका है। और इसका उत्तर है मैडम क्यूरी। मैडम क्यूरी ये पहली महिला भी थी जिसको नोबेल पुरस्कार मिला था। पहला बार नोबेल पुरस्कार इनको 1903 ईस्वी के लिए भौतिकी के लिए रेडियो सक्रियता की खोज के लिए दिया गया था। और दूसरा नोबेल पुरस्कार इनको रसायन के लिए शुद्ध रेडियम तत्व खोज के लिए इनको दिया गया था, निष्कर्षण के लिए दिया गया था। इसके इसके पहले यह जान लें कि नोबेल पुरस्कार होता क्या है। यह विश्व का सबसे बड़ा पुरस्कार है, अल्फ्रेड नोबेल के नामों पर दी जाती है। अल्फ्रेड नोबेल मूल रूप से स्वीडन के वैज्ञानिक थे वैज्ञानिक थे और ये आजीवन अविवाहित रहे थे। अठारह सौ सड़सठ में इन्होंने डायनामाइट की खोज की थी। हालाँकि कुछ पुस्तक ये भी देता है कि अठारह में इन्होंने डायनामाइट की खोज खोज की थी। हम लोग इस ईस्वी के चक्कर में नहीं पड़ेंगे, सिर्फ़ इतना ही आपको मैं बतला दूँ कि इन्होंने डायनामाइट की खोज की थी। और ये एक रसायनवेत्ता थे। अठारह सौ छियानवे में जब इनकी मृत्यु हुई मृत्यु हुई तो अविवाहित मरे थे। इनके पास अपार धन था। ये बैंक में जमा धन, इनकी वसीयत के अनुसार बैंक में जमा धन से निकलने वाला जितना सूद होता था उसी को नोबेल पुरस्कार के रूप में बांटा जाता है। आरंभ में यह पाँच क्षेत्र में दिया जाता था और उन्नीस सौ उनहत्तर से अर्थशास्त्र में भी छठा क्षेत्र में दिया जाने लगा। और अब तक प्रत्येक वर्ष ये छह क्षेत्र में दिया जाता है और बहुत बड़ी राशि इसमें पुरस्कार के रूप में मिलती है। तो मैडम क्यूरी को साथ में पति पियरे क्यूरी को और इनके गुरु हेनरी बेकरेल तीनों को दिया गया था। तीनों को दिया गया था एक ही साथ। और हेनरी बेकरेल के शिष्य थे पियरे क्यूरी और शिष्या थे मैडम क्यूरी। इन दोनों के बीच प्रेम हो गया, इलू इलू हो गया, दोनों ने शादी कर ली, पवित्र प्रेम था। और ये ऐसा पहला परिवार है जिनके परिवार में पाँच नोबेल पुरस्कार मिला था। मैडम क्यूरी की बेटी को भी नोबेल पुरस्कार मिला था 1935 में। और एक बात और भावुक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मैडम क्यूरी और उनकी बेटी की भी मृत्यु रेडियो सक्रियता के दुष्प्रभाव के कारण, शरीर पर दुष्प्रभाव के कारण उनको हुआ, उनकी हुई। और मैडम क्यूरी मूल रूप से पोलैंड की थी, इनका कार्य स्थान फ्रांस में रहा था और पोलैंड के प्रति इनका इतना अगाध प्रेम था कि इन्होंने एक तत्व जो खो, खोज इन्होंने किया था उसका नाम ही पोलोनियम रखा पोलैंड के नाम पर। जैसे कि मुझे भी अपने जन्म स्थान के प्रति बहुत प्रेम है, मैं भारत से अगाध प्रेम करता हूँ, बिहार मेरा राज्य है, जन्म राज्य, और उससे भी अगाध प्रेम करता हूँ, रोसड़ा भिरहा इनसे मेरा अगाध प्रेम है और मैं चाहता हूँ कि भारत के समस्त छात्र गवर्नमेंट जॉब में जाएँ। आइए अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस के संस्थापक कौन थे? रेड क्रॉस के संस्थापक हेनरी ड्यूनेंट थे, ये स्विट्जरलैंड के रहने वाले थे। 1901 में इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला है, नोबेल पुरस्कार भी मिला है। अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस संस्था ये एक सामाजिक सेवा करने वाली संस्था है, कई विपरीत परिस्थितियों में ये सेवा के लिए तत्पर रहने वाली संस्था है और इसको भी, और ये एक ऐसी संस्था है जिसको एक से अधिक नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। अगला प्रश्न, अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न, ये जीएस का अमिताभ बच्चन है, कई बार लाखों बार पूछ चुका है, आगे भी पूछेगा। किस संविधान संशोधन को मिनी संविधान संशोधन भी कहते हैं या मिनी संविधान भी कहते हैं? याद रखिएगा ये इस, इसका उत्तर है बयालीसवां संविधान संशोधन। ये 1976 में लाया गया था, उसमें प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी थी। इसमें कई सारे बदलाव किए गए थे संविधान में, इसीलिए इसीलिए इसको मिनी संविधान भी कहा जाता। प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, एकता एवं अखंडता शब्द जोड़ा गया। दस मौलिक कर्तव्य संविधान में अनुच्छेद इक्यावन क में जोड़े गए। लोकसभा और विधानसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से बढ़ाकर के छह वर्ष कर दिया गया, लेकिन पुनः चौवालीसवां संविधान संशोधन में इसको घटा करके पाँच वर्ष कर दिया गया। वन, शिक्षा, जनसंख्या नियंत्रण जो बयालीसवां संशोधन के पूर्व राज्य सूची में आता था, उसको समवर्ती सूची में कर दिया गया। समवर्ती सूची का अर्थ होता है कि जिस पर केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकता है। यदि दोनों कानून किसी भी स्तर पर एक दूसरे के विपरीत हो गए तो केंद्र की बनाई गई कानून वो चलेगी और राज्य की बनाई गई कानून उस हद तक वो न मानी जाएगी जिस हद तक वो विपरीत परिस्थिति में होगी। और एक और महत्वपूर्ण उसमें बातें जोड़ी गई कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद और उसके मुखिया प्रधानमंत्री की सलाह को मानने को बाध्य होंगे। एक बार पुनर्विचार के लिए लौटा सकते हैं, लेकिन यदि दूसरी बार पुनः उनको भेजा गया तो उस पर वो स्वीकृति देने के लिए बाध्य हैं। अगला प्रश्न, महत्वपूर्ण प्रश्न, अध्यादेश किसे कहते हैं? अध्यादेश दो शब्दों से मिलकर के बना है, अधि और आदेश। राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल यदि संसद और विधानमंडल सत्रावसान की स्थिति में हो और यदि वो सत्र में नहीं हो और किसी महत्वपूर्ण विषय पर कानून बनाना अत्यंत लाजमी हो तो उस विषय उस, उस स्थिति में राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल, राष्ट्रपति पूरे देश में और राज्यपाल उस संबंधित राज्य में अध्यादेश ला सकता है और उस अध्यादेश की शक्ति वही होगी कि जैसे वो वैधानिक रूप से संसद अथवा विधानसभा से पास होकर के आने वाली कोई कानून होती है। लेकिन इसमें एक शर्त है, एक शर्त है, इस बात पर ध्यान रखिएगा, इस बात पर गहराई पूर्वक ध्यान रखिएगा कि जैसे ही संसद अथवा विधानसभा का सत्र शुरू होता है तो छह सप्ताह के अंदर अनुमोदन होना चाहिए। अनुमोदन यदि नहीं होगा तो स्वतः वो कानून वो समाप्त माना जाएगा। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न अर्थशास्त्र से है, गिनी गुणांक क्या है? आय या संपत्ति के वितरण में व्याप्त असमानता की सांख्यिकी माप है। गिनी एक महत्वपूर्ण अर्थशास्त्री थे, वो मूल रूप से इटली के रहने वाले थे। कहां के? इटली के। ऐसा है कि जिस समाज, जिस देश में गिनी गुणांक जितना ज्यादा होगा उतनी अधिक आर्थिक विषमता वहां पाई जाएगी। अगला जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार पूछ चुका है, जीएस का अमिताभ बच्चन है, लल्लन टॉप प्रश्न कि सर्वाधिक एवं न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य केरल है। केरल में दस सौ चौरासी महिलाएँ प्रति हज़ार पुरुष पर पड़ती हैं। उसका कारण भी है, ध्यान रखिएगा, उसका मूल कारण यह है कि केरल मातृसत्तात्मक राज्य है। यहाँ पर माताओं, बहनों और पत्नी का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। उनके नाम पर ज़मीन, जाल, व्यापार, वाणिज्य ये ये सब किए जाते हैं और उनको पवित्र के श्रेणी में दिया गया है। और हम जानते हैं कि केरल सर्वाधिक शिक्षित राज्य भी है। यह ये भी उसका मूल कारण है कि वहाँ का लिंगानुपात सबसे अच्छा है। और सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य हरियाणा है। आठ सौ अर्थात आठ सौ उनासी महिलाएँ, लड़कियाँ प्रति एक हज़ार पुरुष पर पड़ते हैं। यही कारण है हरियाणा के बहुत सारे पुरुष कुमारे भी रह जाते हैं, कुमारे भी रह जाते हैं, उनके साथ विडंबना है। और मूल कारण है कि कम लिंगानुपात होने का, कि हरियाणा में भ्रूण हत्या का बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध था। पूरी भारत में ही भ्रूण हत्या एक दंडनीय अपराध माना जाता है और अब धीरे धीरे हरियाणा में भी बढ़ रहा है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न लाखों बार पूछ चुका है, आगे भी आएगा, आ गया यह प्रश्न, तैयार रहिए। जनांकिकीय इतिहास में किस वर्ष को महान विभाजक वर्ष कहा जाता है? जनांकिकीय इतिहास में, जनसंख्या के इतिहास में 1921 ईस्वी को महान विभाजक वर्ष कहा जाता है। कारण जान लीजिए 1921 ईस्वी के पूर्व 1910 और 1921 के बीच में प्लेग महामारी फैला था। इसके कारण बहुत सारी जनसंख्या काल कबलित हो गई। लगभग 77 लाख जनसंख्या भारत की 2000 2000 नहीं, बल्कि 1921 में जनगणना के समय घटी 0.31 प्रतिशत जनसंख्या 0.31 प्रतिशत जनसंख्या घटी और जनसंख्या प्रायः हर दस वर्ष पर बढ़ता है, लेकिन पहली बार ऐसी स्थिति हुई थी जब जनसंख्या घटी थी, इसीलिए इसको जनसंख्या का महाविभाजक वर्ष कहा गया था। यह प्रश्न कई एक बार पहले पीसीएस में पूछता था, अब तो railway ssc में भी पूछता है। एक और जानकारी मैं आपको यहाँ देना चाहूँगा कि जनसंख्या का दूसरा महाविभाजक वर्ष यदि पूछे तो उन्नीस सौ इक्यावन था। उसका कारण कुछ और था कि जैसा कि हम जानते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ। पाकिस्तान बनने के बाद भारत का जनसंख्या का एक बहुत बड़ा हिस्सा पाकिस्तान के हिस्से में चला गया। इसके कारण उन्नीस सौ इक्यावन में जनसंख्या घटी थी, लेकिन उसका कारण कोई महामारी नहीं था। एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न, जीएस की आलिया भट्ट है, जीएस की कैटरीना कैफ है, ध्यान रखिएगा। अवशिष्ट पर्वत किसे कहते हैं? अवशिष्ट मीन्स बचा हुआ। घिसने के बाद, अपरदन के बाद, अपरदन किससे होता है? तो हवा से होता है, धूप से होता है, धूल से होता है, आंधी से होता है। और सौ हजार लाखों वर्षों के बाद अपरदन का परिणाम दिखने को आता है। उस अपरदन के फलस्वरूप निर्मित होने वाले पर्वत को हम लोग अवशिष्ट पर्वत कहते हैं, जैसे कि विंध्याचल पर्वत, सतपुड़ा पर्वत और अवशिष्ट पर्वत के उदाहरण है। बीरबल के बचपन का नाम क्या था? अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न है, लाजवाब प्रश्न है, गोल्डन प्रश्न है। बीरबल के बचपन का नाम महेश दास था। जैसा कि हम जानते हैं कि बीरबल अकबर के नवरत्न, महत्वपूर्ण नवरत्न थे। बीरबल मूल रूप से जाति के ब्राह्मण थे। बीरबल मूल रूप से कालपी के रहने वाले थे। बीरबल हाजिर जवाबी के लिए जाना जाता है। और बीरबल अकबर में इतनी घनिष्ठता थी कि बीरबल की जब मृत्यु हुई थी यूसुफ जाइयों के नेतृत्व विद्रोह को दबाने में, तो अकबर महीनों महीनों बीरबल के यादों में रोता रहा।
अंतिम प्रश्न मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। कई बार ये प्रतियोगी परीक्षा में पूछा है, गवर्नमेंट जॉब के प्रतियोगी परीक्षा का यह लल्लन टॉप प्रश्न है। गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे और गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक कौन थे? इन दोनों बातों का आप स्पष्ट आपके मस्तिष्क के अंदर भ्रम ना होना चाहिए। संस्थापक और वास्तविक संस्थापक, ये यहां पर दो चीज मैंने उल्लेख किया है। संस्थापक श्रीगुप्त थे। श्रीगुप्त कहा जाता है कि ये पूर्व में सामंत थे, सामंत थे, संभवतः ये कुषाण के सामंत थे और इसके कारण इन्होंने डरते डरते अपना शासन शुरू किया था और इन्होंने महाराज धीराज की उपाधि धारण की थी। महाराज के अधीन हम राज कर रहे हैं। लेकिन चंद्रगुप्त प्रथम स्वतंत्र शासक के रूप में अपनी गुप्त वंश में कार्य शुरू कर दिया और चंद्रगुप्त प्रथम लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह भी किया और गुप्त संवत इसने शुरुआत किया था। इसलिए गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक के रूप में हम चंद्रगुप्त प्रथम का नाम लेंगे। इस तरह से मैं सुनील जी इस श्रृंखला में आपको इतनी ही जानकारी दे रहा हूं। यदि मेरा चैनल पसंद आया, ये चैनल बिल्कुल फ्री है, यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन बटन को दबा दें। ये मेरी निजी इच्छा है कि भारत का हर गवर्नमेंट जॉब में तैयारी संलग्न छात्र गवर्नमेंट जॉब को प्राप्त करे और इसके लिए मैं आपको एक से एक लाजवाब जानकारी प्रस्तुत करूंगा। और इसी शब्दों के साथ मैं आपको समाप्त कर रहा हूं। जय बिहार, जय भारत।